Hello dear aspirants, welcome again to GDC eTutor. जैसे कि आप सभी जानते हैं, इस चैनल पर आपको सभी फार्मा जॉब अपडेट्स यहां पर मिलते हैं। तो इसी क्रम में आज हमारा नया वीडियो आ रहा है, जिसमें हम एक नए फार्मासिस्ट जॉब वैकेंसी के बारे में यहाँ पर बात करेंगे। आज है हमारे पास NAGALAND पब्लिक सर्विस कमीशन से आए हुए फार्मासिस्ट और drug inspector के पोस्ट के बारे में यहाँ पर आज बात करेंगे। जी हाँ, यहाँ फार्मासिस्ट की टोटल 50 पोस्ट हैं और एक पोस्ट यहाँ पर drug inspector का निकल कर आ रहा है। चलिए डिटेल तौर पर समझते हैं कैसे यहाँ पर सिलेक्शन होगा, किस तरीके से यहाँ पर एप्लीकेशन फिल करना है, क्या प्रोसीजर रहने जा रहा है, कौन से इंपॉर्टेंट पॉइंट्स यहाँ पर आ रहे हैं। सबसे पहले आपको इनके Official website पर लेकर चलता हूं। सिंपली आपको गूगल पर एनपीएससी टाइप करना है। सबसे पहला लिंक यहां पर आ जाएगा NAGALAND पब्लिक सर्विस कमीशन। इसे क्लिक करते हैं, क्लिक करते ही आपको पहुंचा दिया जाएगा होम पेज पर। होम पेज पर पहुंचते ही यहां पर आपको लेटेस्ट अपडेट पर जाना है और यहां सेकंड नंबर ध्यान रखेंगे, एडवर्टाइजमेंट नंबर आ रहा है यहां पर टू टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री और यहां मेडिकल एंड अलाइड, जी हाँ मेडिकल एंड अलाइड क्योंकि हमारे यहाँ हेल्थ डिपार्टमेंट से आ रहा है, तो इस सेक्शन पर आपको क्लिक करना है। जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे, देखिए यहाँ से एडवर्टाइजमेंट आ रहा है, पब्लिश डेट बता रहा है थर्टी फर्स्ट ऑफ मार्च 2023 और यहाँ बहुत सारी वैकेंसीज आई हुई हैं। हमें यहाँ पर आइटम नंबर सिक्स पर जाना है, सिक्स और सेवन। देखिए बहुत सारी पोस्ट हैं, बैकलॉग वैकेंसीज भी हैं और यहाँ फ्रेश वैकेंसीज हैं। फ्रेश वैकेंसीज में जब हम आइटम नंबर सिक्स और सेवन पर नज़र डालते हैं तो यहाँ क्या देखने को मिल रहा है, सिक्स में यहाँ हमें एक पोस्ट मिल रहा है drug inspector का और सेवन में हमें यहाँ पर 49 पोस्ट हैं फार्मासिस्ट ग्रेड टू और एक पोस्ट यहाँ से अलग है pharmacist grade two under the directorate of prisons. इसके अंदर यहाँ पर वन पोस्ट आ रही है। इस हिसाब से फार्मासिस्ट की हो गए टोटल यहाँ पर 50 पोस्ट और drug inspector का आपका यहाँ से एक पोस्ट, ठीक है। यहां से आप देख सकते हैं drug inspector क्लास टू का यहां पर गैजेटेड drug inspector का पोस्ट आया हुआ है जो हमारे health and family welfare department के अंदर है। यहां से आप यहां अप्लाई कर सकते हैं, Notification के यहां से देख सकते हैं। और दूसरा जब बात करते हैं आइटम नंबर सेवन, यहां हमारे फार्मासिस्ट ग्रेड टू का पोस्ट है, ये भी हमारे हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर के अंदर है। और यहाँ ऑप्शन बी अगर आप देखते हैं तो यहाँ एक पोस्ट आ रही है फार्मासिस्ट की grade two under the directorate of prisons.
चलिए इस डिपार्टमेंट के अंदर यहाँ पर पोस्ट है, देखते हैं किस तरीके का क्वालिफिकेशन यहाँ पर मांगा गया है। तो देखिए यहाँ आपको कैसे क्लियर करना है, आइटम नंबर सिक्स ध्यान रखेंगे, हमारा आइटम नंबर सिक्स और सेवन पर हम चलेंगे। सिक्स में हम डीआई चल रहे हैं और सेवन हमारे लिए फार्मासिस्ट। चलिए देखा जाए एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, आइटम नंबर सिक्स में मिनिमम क्वालिफिकेशन बी फॉर्म मंगा हुआ है। जी हाँ, बी फॉर्म के स्टूडेंट्स यहाँ पर एलिजिबल हैं, किसी तरीके का एक्सपीरियंस यहाँ पर नहीं मांगा गया है। मोस्टली ऐसा होता है अगर डीआई का कहीं पोस्ट आया हुआ है तो तीन महीने तीन साल का यहाँ पर एक्सपीरियंस मांगा जाता है, लेकिन यहाँ ऐसा नहीं हो रहा है, किसी भी तरीके का एक्सपीरियंस नहीं है, मतलब फ्रेशर्स स्टूडेंट भी यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। सेकंड बात करते हैं आइटम सेवन की बात करें, इसमें हमारे ए एंड बी दोनों आ रहे हैं, मतलब दोनों तरीके के फार्मासिस्ट आ रहे हैं। टोटल यहाँ फिफ्टी सीट्स यहाँ पर कवर हो रही हैं। क्या यहाँ पर क्वालिफिकेशन है? Degree and diploma course in pharmacy. जी हाँ, यहाँ डिप्लोमा मिनिमम क्वालिफिकेशन मांगा गया है, डिप्लोमा और यहाँ बैचलर के एप्लीकेंट्स यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही साथ इस बात का आपको ध्यान रखना है, यहाँ आपका एक एक्टिव रजिस्ट्रेशन होना चाहिए in the state pharmacy council. जब आगे यहाँ टर्म एंड कंडीशन पर पहुंचेंगे तब ये पॉइंट आपको और क्लियरली यहाँ क्लियर होने जा रहा है कि सिर्फ वही candidates यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं जिनका registration NAGALAND state pharmacy council के अंदर हुआ है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। और क्या रहा है, स्केल ऑफ पे की बात करें, किस तरीके का सैलरी डिजाइन किया गया है, तो यहाँ हम आइटम नंबर सिक्स यानी डीआई की बात करते हैं। पे लेवल यहाँ पर ट्वेल्थ रहने जा रहा है और यहाँ सेवन यानी जब हम अपने फार्मासिस्ट की बात करते हैं पे लेवल यहाँ पर एट रहेगा। आगे बढ़ा जाए तो यहाँ इलेक्टिव सब्जेक्ट्स किस तरीके का यहाँ पर सब्जेक्ट्स किस तरीके का यहाँ आप देखिए क्या हो रहा है, ये रिटन एग्जामिनेशन यहाँ पर होगा। तो किस तरीके का सिलेबस आपका होने जा रहा है, सिक्स और सेवन मतलब डीआई प्लस फार्मासिस्ट की बात करें, यहाँ हमारा इलेक्टिव सब्जेक्ट रहेगा फार्मास्यूटिकल साइंसेज, मतलब हमारे बैचलर इन फार्मेसी और डिप्लोमा इन फार्मेसी यहाँ के सब्जेक्ट्स यहाँ पर रहेंगे आपके लिए सिलेबस के तौर पर। और हो सकता है इसके फर्दर Notification आ सकता है जिसमें और क्लियर मेंशन हो जाएगा किस तरीके का सिलेबस रहेगा, कौन-कौन से टॉपिक्स, कौन-कौन से सब्जेक्ट्स यहाँ पर आ रहे हैं। चलिए आगे बढ़ा जाए, यहाँ पर एज की बात करते हैं। एज लिमिट दिया गया है मिनिमम 21 ईयर और मैक्सिमम 30 ईयर्स के candidates यहाँ पर अप्लाई करने के लिए एलिजिबल होते हैं।
आगे बढ़ा जाए, टर्म्स एंड कंडीशन जो इंपॉर्टेंट हो रहा है, यहाँ सभी टर्म्स एंड कंडीशन आप जरूर से यहाँ एक बार देख लेंगे। और यहाँ पर हम आते हैं एफ नंबर, देखिए क्या लिखा हुआ है, registration in the Nagaland state pharmacy council and Nagaland nursing council. ये हमारे स्टाफ नर्स के लिए हो जाएगा, ठीक है। ये इन बातों का ध्यान रखना है। जो person Nagaland state pharmacy council में रजिस्ट्रेशन करवाए हैं सिर्फ वही यहाँ पर एलिजिबल हो रहे हैं। चलिए इन सभी टर्म्स एंड कंडीशंस को जरूर से रीड आउट कर लेंगे, इन पॉइंट्स को जरूर से ध्यान रखते हुए चलेंगे। किस तरीके का यहाँ पर आपको एप्लीकेशन करना है, देखिए एप्लीकेशन करने के लिए आपको ओ टी आर में रजिस्ट्रेशन करना अनिवार्य है। जैसे कभी हम एसएससी के लिए फिल करते हैं तो सबसे पहले हमें एक रजिस्ट्रेशन करवाना अनिवार्य रहता है, रजिस्ट्रेशन के बाद ही हम वहां पर अप्लाई कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करना है इनके साइट पर और इसके बाद ही आप यहां पर अप्लाई कर सकते हैं। और देखिए क्या आ रहा है, एप्लीकेशन स्टार्ट हो चुका है थर्ड ऑफ अप्रैल से और लास्ट डेट रहने जा रहा है twenty six of April two thousand and twenty three. ध्यान रखेंगे इस बात का, लास्ट डेट है आपके लिए twenty six of April two thousand twenty three। जितने भी यहाँ candidates आ रहे हैं जो इस पोस्ट के लिए एलिजिबल हैं, जरूर से अप्लाई कीजिए। बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है, एक अच्छा पोस्ट है, यहाँ पर 50 पोस्ट निकल रहा है। साथ ही साथ डीआई के लिए तो एक है, लेकिन बहुत ही अच्छी बात है, अगर एक भी है कोई दिक्कत नहीं, जरूर से एग्जाम प्रिपरेशन कीजिए, अच्छे तरीके से प्रिपेयर कीजिए। चलिए आगे बढ़ते हैं, किस तरीके से यहाँ आपको क्या एग्जामिनेशन फीस पे करना होगा, द फीस कॉस्ट क्या होने जा रहा है, थ्री हंड्रेड रुपीज याद रखेंगे, थ्री हंड्रेड रुपीज यहाँ पर फीस पे रहेगा और ट्वेंटी फाइव रुपीज यहाँ पर पेबल चार्ज रहेगा। किसी भी तरीके से अगर आप पेमेंट कर रहे हैं तो यहाँ ट्वेंटी फाइव रुपीज आपको एज अ चार्ज देना होगा। आगे बढ़ते हैं, अगर आपको किसी भी तरीके का प्रॉब्लम आ रहा है, क्वारीज आ रहा है, तो इन्होंने अपना हेल्पलाइन नंबर भी दे दिया। यहां से जाकर आप अपने जितने भी क्वारीज हैं यहां से सॉल्व कर सकते हैं। फ्री, ये फ्री ऑफ कॉस्ट है, टेलीफोनिक नंबर है, यहां पर आप कॉल करके अपना क्वारीज यहां पर पूछ सकते हैं। लेकिन इस बात का ध्यान रखेंगे सिर्फ वर्किंग आवर्स में ही यहाँ कॉल करेंगे। चलिए अब आते हैं कहाँ से आपको एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना है। तो देखिए ऊपर यही आपको देखने को मिल जाएगा रजिस्टर। जैसे ही आप रजिस्टर क्लिक करेंगे इस तरीके का पैनल यहाँ पर ओपन होगा। सबसे पहले आपको यहाँ रजिस्ट्रेशन कर लेना है और जिन स्टूडेंट्स ने इस साइट पर अगर पहले ही रजिस्ट्रेशन कर लिया है तो उन्हें सिंपली लॉगिन पर जाना है और अपने आईडी पासवर्ड यहाँ पर देकर यहाँ से ये लॉगिन कर सकते हैं। ठीक है, जरूर से यहाँ पर अप्लाई करेंगे, अच्छी अपॉर्चुनिटी है। बहुत ही रेयर कंडीशन होता है कि ऐसे पोस्ट आ पाते हैं। मिलते हैं ऐसे ही नए फार्मा जॉब अपडेट के साथ, तब तक के लिए जुड़े रहिए GDC eTUTOR के साथ। Thank you all.